नमस्कार साथियों, UGC NET JRF CSIR only NET and JRF के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। यदि आप नेट जेआरएफ हैं और पीएचडी करने की इच्छुक हैं तो आपके लिए सबसे बेहतर अभी तक के जितने भी पीएचडी के लिए एडवर्टाइजमेंट निकला हुआ है उसमें से सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटी कोई है तो वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब है। नेट जेआरएफ होना नितांत आवश्यक है पीएचडी करने के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में, पहली बात। दूसरी बात, इसमें एंट्रेंस टेस्ट नहीं होगा, केवल आप पीजी में 55% है, पहला ग्राउंड पीजी में 55%, और दूसरा यदि आप जेआरएफ हैं तो आपको 75 मार्क्स वेटेज दिया जाएगा। यदि आप नेट हैं तो आपको 50 मार्क्स आपको वेटेज दिया जाएगा और 25 मार्क्स का आपका जो है इंटरव्यू होगा और इसी आधार पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में पीएचडी में एडमिशन मिलेगा। ये हुई न बात। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब ने जेआरएफ को महत्वपूर्ण योग्य माना, अत्यधिक योग्य माना, नेट को योग्य माना। केवल सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब जो बठिंडा में स्थित है और साथ ही साथ ए ग्रेड यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर जनवरी 2019 के लिए, जनवरी 2019 ध्यान रखिएगा, जनवरी 2019 में पीएचडी प्रोग्राम के लिए यहाँ पर देखिए, for NET JRF qualified candidate only will be applied, यहाँ पर can be applied. NET JRF qualified candidate ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं जनवरी 2019 के एडमिशन में, PhD Admission में। अब देखते हैं किस किस सब्जेक्ट्स में है, इससे बेहतर अवसर और आपको नहीं मिलेगा, ये इस बात को आप सोचिए। यहाँ पर देखिए basic and applied science, animal science में है, या आपका जो है बायोकेमिस्ट्री माइक्रो इसमें है, आपका डिपार्टमेंट ऑफ सीट भी बता दिया है 11 seat, 11 seat. Department of chemical science में 14 सीट है। डिपार्टमेंट ऑफ ये, ये आपका जो है कंप्यूटेशन साइंस है 7 seat. Department of mathematics and statistics में 3 और 4 है। यहाँ पर देखते जाइए, यहाँ पर medical chemistry, pharmacy, physics, plant education में 6 सीट है। यहाँ पर इंजीनियरिंग में आपका जो है 4 सीट है। यहाँ पर देखिए इन्वायरमेंट एंड अर्थ साइंस में दो सी-, दो सीट है। ज्योग्राफी एंड जियोलॉजी में 3 सीट है। यहाँ पर हेल्थ साइंस में 10 सीट है। डिपार्टमेंट ऑफ लैंग्वेज and comparative literature में एक सीट है। यहाँ पर देखिए department of law, environmental law, human rights law, corporate law में तेरह सीट है। यहाँ पर देखिए master degree in law with minimum sixty percent marks, fifty five percent मान S C S T O B C, non criminal, non आपका जो है क्रीमी लेयर जो होंगे उसके लिए यहाँ पर तेरह सीट है। सोशल साइंस में देखिए इकोनॉमिक्स में तीन सीट, सोशोलॉजी में ग्यारह सीट, यहाँ पर कॉमर्स में एक सीट, यहाँ पर इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन साइंस में यहाँ पर तीन seat, school of global relation में पाँच सीट। ये आपके जो है सीट है। केवल वही व्यक्ति, यहाँ पर देख लीजिए eligibility criteria, the application should have master degree in the relevant subject with minimum of sixty percent marks, fifty five percent marks S C S T O B C as detail above the each programme. Candidate must fulfill both of following candidate. He she must have qualified UGC CSIR existing validity and he she must have some financial assistance such as NET JRF financial assistance government agency. यहाँ पर आपको वही व्यक्ति फार्म भर सकता है जो नेट और जेआरएफ क्लियर है। यहाँ पर देख लीजिए सिलेक्शन इवेल्यूशन ऑफ परफॉर्मेंस, यहाँ पर J R F qualified candidate को 75 मार्क्स मिलेगा और इंटरव्यू 25 मार्क्स। नेट विदाउट जेआरएफ है तो उसको 50 मार्क्स नेट का वेटेज मिलेगा और 25% मार्क्स जो है ये ऑब्टेन नेट 25% वेटेज और interview 25 marks. Marks obtained in NET, NET में जो मार्क्स ऑब्टेन किया हुआ है उसका 25 मार्क्स मिलेगा। देखिए बराबर कर दिया, यहाँ पर वेटेज जेआरएफ को 75 मिलेगा और 25 मिलेगा, नेट को 50, 50 मार्क्स मिल गया और फिर मार्क्स ऑब्टेन नेट, नेट में 25% वेटेज मिलेगा। सबसे ज़्यादा मार्क्स लाया होगा तो उसको जो है इस तरह से 25 मार्क्स मिलेगा। यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन भरा जा सकता है और यहाँ पर जो इम्पार्टेंट जो how to apply for online application, यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन कर सकता है C U P education dot in में। यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर डेट दिया हुआ है कि ओपनिंग डेट है 15 नवंबर, लास्ट डेट है 29 नवंबर। 29 नवंबर को लास्ट डेट है और डेट ऑफ इंटरव्यू है 11 दिसंबर और 12 दिसंबर को है। Interest test fees, mode of payment, यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरी के लिए 800 रुपया, एस सी एस टी के लिए 400 रुपया और जो हैंडीकैप्ड है वो फ्री माफ है। डेट ऑफ एडमिशन 2 जनवरी और date of orientation and commence of classes 3 जनवरी को हो जाएगा। इस तरह से आपका जो है एक बेहतर अवसर है। Medium instruction, university shall have submit medical fitness certificate, government hospital, यहाँ पर medical medium, medium of instruction all the programme is English, केवल इंग्लिश में होगा और दूसरे में नहीं होगा। Refund policy of academic fees, यहाँ पर मान लीजिए आप जो है 15 दिन के पहले, यदि मान लीजिए लास्ट डेट के एडमिशन के 15 दिन पहले तो 100%, 15 दिन के बाद जो है डेट ऑफ एडमिशन के एट्टी परसेंट यहाँ पर आपको फीस भी वापस होगा। ये होता है कि आपका जो है सच्चाई की बात जो है। यहाँ पर ओल्ड सेमेस्टर एकेडमिक कैलेंडर तीन जनवरी 2019 और तीन तेरह मई 2019 से इकतीस मई 2019 तक semester examination course work examination होगा। ये होता है। आपको फीस देखिए कैसे आपको जो है फीस देना है, बहुत ही कम फीस है। पीएचडी साइंस के लिए अधिकतम जो है आपका जो है ये ये तीन हज़ार रुपया हो गया, एक बार देना है। फिर एक हज़ार, ये ग्यारह सौ हो गया, ग्यारह सौ बीस रुपया, केवल ग्यारह सौ बीस रुपया में आपका जो है ईयरली फीस, एनुअल फीस जो है ग्यारह सौ बीस रुपया, मतलब छः हज़ार आठ सौ रुपया, चार हज़ार तीन सौ नब्बे रुपया, इस तरह से आपका फीस है। पीएचडी ह्यूमैनिटीज़ मतलब आर्ट सब्जेक्ट के लिए चार हज़ार तीन सौ नब्बे रुपया लगेगा। यहाँ पर जो है तीन हज़ार चार हज़ार तीन सौ नब्बे रुपया, साइंस के लिए छः हज़ार आठ सौ रुपया, यहाँ पर जो है दस हज़ार दो सौ बारह रुपया, मतलब टोटल जो है यहाँ पर इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार दो सौ पंद्रह फर्स्ट ईयर में, और आपका जो है सेकेंड सेमेस्टर में चार हज़ार तीन सौ नब्बे रुपया, मतलब पंद्रह हज़ार रुपया टोटल फीस लगेगा। यहाँ पर जो है फैसिलिटी फॉर द स्टूडेंट, ढेर सारे फैसिलिटी दे रखा है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप मिलेगा ही, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी में करना चाहिए। केवल पीएचडी का फीस जो है केवल पंद्रह हज़ार रुपया है, केवल पंद्रह हज़ार रुपया। हम आपको जो है एक बढ़िया अवसर बता रहे हैं, इसमें आपको जो है अप्लाई करना चाहिए। Thank you. साथियों, law order and civil rights जो गांव एवं गरीब छात्रों के लिए समर्पित चैनल है, ये चैनल जो शुरुआत हुआ है गांव और गरीब छात्रों की सहायता करने के लिए है, इसलिए इनकी सहायता करना ज़रूरी है। चूँकि मान लीजिए वो जंगल में है, सुदूर क्षेत्र में है, उनके पास में न तो पढ़ने के लिए कोई किताब है, न ही लाइब्रेरी है, न ही कोचिंग सेंटर है, और कोचिंग सेंटर ज्वाइन करने के लिए भी पैसा चाहिए, उनके पास में पैसा नहीं होता है। लेकिन उनके पास में जियो सिम है जो तीन सौ से चार सौ रुपया क्वार्टरली वो अपना वहन कर सकता है। इस चैनल के माध्यम से हम उनको पाठ्यक्रम सामग्री उपलब्ध कराते हैं ताकि उनको भी वही अधिकार प्राप्त हो जो शहर में रहने वाले जो पैसे वाले पार्टी हैं उनको उपलब्ध हो पाता है। तो इसीलिए आपको हम निवेदन करते हैं कि आप हमारे वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ आप लाइक करें, कमेंट्स करें। यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं, वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करेंगे तो ये होगा कि हमारे चैनल का स्टेटस थोड़ा सा बढ़ेगा, लोग अच्छे पॉजिटिव थिंकिंग में देखेंगे। और दूसरी बात, शेयर करेंगे तो गांव और गरीब बच्चों तक हमारी जो चैनल के वीडियो हैं वो उन तक पहुंच पाएगी। जब तक आप शेयर नहीं करेंगे या शेयर करने के लिए नहीं कहेंगे तब तक ये गांव और गरीब बच्चे को जो है उनके साथ में न्याय नहीं हो पाएगा। ये हमारा जो पाठ्यक्रम सामग्री है, जो सूचनाएं हैं, इंफॉर्मेशन है, वो वहाँ तक नहीं पहुँच पाएगा। इस चैनल के माध्यम से हम लोग जो है UGC NET की प्रिपरेशन कराते हैं और बहुत सारे बच्चे नेट और जेआरएफ क्लियर करते हैं। PhD kaise करें, एमफिल कैसे करें, उनकी अधिसूचनाएं हम जारी करते हैं। साथ ही साथ जितने भी नोटिफिकेशन है हायर एजुकेशन से जुड़े हुए, चाहे वो यूजीसी रेगुलेशन से हो, चाहे वो MHRD का डिपार्टमेंट का नोटिफिकेशन हो या किसी विश्वविद्यालय का नोटिफिकेशन हो, उसको हम समाचार पत्रों से चुन कर जो है आपको वीडियो के माध्यम से सूचनाएं, सूचनाएं पहुंचाते हैं। साथ ही साथ सहायक भर्ती, सहायक प्राध्यापक भर्ती की सूचनाएं और किस तरह से सहायक प्राध्यापक बन सकते हैं, ये समस्त जानकारी हम उपलब्ध कराते हैं। तो इसलिए इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, प्रमोट करें, कमेंट्स लिखें, लाइक करें और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। Thank you.